हलो नमस्कार साथियों आप सबों को फिर से अपना यूटूब चेनल मा आसा एस पॉइंट में श्वागत है मेरे साथियों आज की जो क्लास है ये बहुत जबरदस्त होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में मैं आपको क्लास 12 एंसी आर्टी बुक के हिस्ट्री के चप्टर 3 यानि कि बंधुत्व जाती तथा वर्ग आरंभिक समाज के लाइन बै लाइन एक्स्प्रेंड करने वाला हों इसे बज़त से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंतक देखेंगे और अगर आप हमारे यूटूब केनल पर नए आए हैं तो पिलीज इसको सस्क्राइब कर जानेंगे और उससे रिलेटेड पहले के मतलब व्यक्ति के जीवन यापन कैसे होते थे उससे मैं मतलब महाभारत के युद्ध का विशंचिप में आप जानेंगे कैसे कैसे महाभारत का युद्ध हुआ था तो यह सारे मतलब बातों के जनकारी आपको इस वीडियो में मिल देगा तो सबसे पर्थम जानेंगे हम लोग महाभारत की विशह में देखिए महाभारत हिंदूओं का एक प्रमुख काब गरंत है महाभारत जो है यह हिंदूओं का एक प्रमुख काब गरंत है जो एसमिर्ति के इतिहास वर्ग में आता है यह काब गरंत भारत का अनुपम ध समीवी होगा पुरानिक यानि कि पहले की कथाओं के भिषय में एतिहासिक और दार्शनिक गरंत भी है विश्व का सबसे लंबा या शाहितिक गरंत है यानि कि यह महाभारत जो है विश्व का यानि कि दुनिया का सबसे लंबा एक शाहितिक गरंत है और काव्य है हिंदु धर के मुख्यतम गरंथों में एक है कहते हैं यह महाभारत जो है यह हिंदु धर्म के मुख्यतम गरंथों में से एक है इस गरंथ को हिंदु धर्म के पंचम वेद माना जाता है अपने से पहरे सुनेंगे कि चार वेद है लेकिन यह महाभारत लगा करके कहा जाता है कि इस गरंथ को हिंदू धर्म के पंचम वेद माना जाता है तो आप से कुश्चन करेगा कि हिंदू के पंचम वेद किसे कहा गया है तो आप उसका अंसर देंगे महा भारत को आपको पता है ना मतलब वेद कितने हैं चार वेद हैं रिग वेद शाम वेद यतर वेद और यजुर वेद नेक्स्ट कोईस्चन है अब जानेंगे महाभारत की रचना यानि कि ये महाभारत की रचना कैसे हुआ तो इतिहास कारों का मानना है कि वेद व्यास द्वारा लिखा गया था यानि इतियासकारों का मानना है कि यह कई लेखों की रचना है इसमें केवल 88 सलोक के बाद में छंदों की संख्यां बढ़ करके एक लाख हो गई है 19.19 में एक महतपुर्ण काम सुरू हुआ वी ऐस सुन्थनकर के नत्रित में एक परशिद संस्क्रित विद्वान जिन्होंने महाभारत के एक महतपुर्ण संस्क्रन को तयार करने के लिए समर्पन क्या कहते कि इसमें जो सलोकों की संख्यां है वो 88 सलोक थे बाद में छंदों की संख्यां उससे बढ़ करके एक लाख हो गई है नेक्स्ट है कि महाभारत का पुराना नाम जैसनहिता था आपसे क्वेस्चन करेगा किसका पुराना नाम जैसनहिता था तो आप ध्यान रखेंगे कि महाभारत का पुराना नाम जैसनहिता था महाभारत की रचना 1,000 वर्ष तक होती रही कहते हैं ये महाभारत की रचना कोई एक दिन में नहीं हुआ 1,000 वर्ष तक होती रही लगवग 520 यानि कि before Christ पहले इसापूर 570. इसापूर में इसकी रचना हो सी थी महाभारत से उस समय के समाज की अस्थिती तथा समाजिक नियमों के बारे में जनकारी मिलती है आपसे question करेगा कि महाभारत से मुझे क्या सिखने को मिलती है तो महाभारत से समाज की अस्थिती तथा समाजिक नियमों के बारे में जनकारी मिलती है नेक्स्ट आपका पॉइंट है कि महा भारत का समा लोचनात्मक संस्करन तो उनीस सा उनीस स्वी में संस्कृत भासा में एक महान विद्वान जिनका नाम था वी एस शुकन थांकर था के नित्रित में एक बहुत महत्वा कांक्षी परियोजना की शुरुवात हुई इस परियोजना का उद्देश था कि महाभारत नामक महान महाकाबि की विभिन जगहों से प्राप्त विभिन पांडुलिपियों को इकठा करके एक किताब का रूप दिया जाए उसको पूरा छापा जाए और विस्थार से बताया जाए बहुत सारे बड़े बड़े विद्वानों ने मिलकर महाभारत का समा लोचनातमक संस्क्रन तयार किया की जिमेवारी उठाई विद्वानों ने सभी पांडोलिपियों में पाये गए सलोकों की तुलना करने का एक तरीका ढूंड निकाला विद्वानों ने उन स्लोकों को चुना जो लगभग सभी पांडरी लुपियों में लिखे हुए थे इन सब का प्रकासन लगभग 13,000 पन्नों में फैले अने गरंत खंडों में हुआ इस परियोजना को पूरा करने में 47 साल लगे इस पूरी प्रक्रिया में दो बाते विशेश रूप से उभर करके आई पर्थम बात था संस्कृत में कई पाठों के अन्सों में समानता थी यह इस बात से ही असपस्ट होता है कि समुचे उप महादूइप में उत्तर में कस्मीर और नेपाल से लेकर दक्षिन में केरल और तमिलाडू तक सभी पांडो लिपियों में यह समानता देखने में आई यानि कि वहां का जो पांडो लिपिया मतलब इकठा किया था तो जो सभी समानता था उसी को लिया गया और उससे पता चला कि उत्तर में कस्मीर से और नेपाल से लेकर के दक्षिन में केरल तमिलाडो तक सभी पांडोली प्यों में यह समानता देखने को मिला दूसरा बात ये सामने आए कि कुछ सताबदियों के दोडान, कुछ महाभारत के प्रेरन के अनेक छत्रिय प्रभेद उभर कर सामने आए अब नेक्स्ट आपका जो पॉइंट आएगा वो आएगा बंधुता एवं विवा बंधुता एवं विवा अब परिवार के विशें हम जानते हैं, ये परिवार क्या है? परिवार समाज की एक महत्पुन संस्था थे एक ही परिवार के लोग भोजन मिल बाट करते थे करते हैं, कहते हैं कि परिवार क्या है? परिवार समाज की एक महत्पुन संस्था थे एक ही परिवार के लोग भोजन मिल बाटके करते हैं परिवार के लोग संसाधनों का परियोग मिल बाटकर करते हैं यहने कि कोई भी संसाधन होता है परिवार के एक परिवार में रहने वाले क्या करते हैं दुसरे का साहता करते हैं ना परिवार के लोग एक साथ रहते थे, परिवार के लोग एक साथ मिलकर पूजा पाट करते हैं, कुछ समाजों में चचेरे और मसोरे भाई बहनों को भी खून का रिस्ता माना जाता है, जैसे हिंदों में होता है कि नहीं, चचेरे भाई को अपना खून का रिस्ता मानते हैं, म पित्री वन्शिक्ता ये पित्री वन्शिक्ता क्या है पित्री वन्शिक्ता पित्री वन्शिक्त से अभी प्राय की पिता की मिर्तियू के बाद उसके संसाधनों का हकदार उसका पुत्र का है कहते हैं कि जब पित्री वन्शिक्ता गुजर गए उसके बाद पित्री वन्शिक से अभिप्राय की पिता की मिर्ट्यू के बाद उसके संसाधनों का हगदार उसका पुत्र का है इसे पित्री वन्शिक व्यवस्था कहते हैं प्रंतु राजा की मिर्तियू के बाद उसका सिंहासन उसके पूत्र को सौप दिया जाता है तथा कभी पूत्र न होने पर समंधी भाई को उत्राधिकारी बनाया जाता था कहते कि राजा का जब मिर्त्यू होता था तो राजा के मिर्त्यू के बाद उसका सिंहासन उसके पूत्र को सोब दिया जाता था या जाता है अतथा उसके पूत्र नह होने पर समंधी भाई को उत्राधिकारी यानि कि उसके समंधी में से किसी को बना दिया जाता था विवाह के नियम उस समय विवाह के क्या-क्या नियम थे तो ब्रह्मनों ने समाज के लिए एक विश्तरित अचार सन्हिता तयार की है लगभग पान साइशा पूर्व से इन मान दंडों का शंकलन धर्म सुत्रव धर्म सास्त्र नामक संस्कृत गर शंकलन धर्म शुत्रवा धर्म शास्त्र नामक संस्क्रित गरंथों में किया गया इसमें सबसे महत्पूर्ण मनुए स्मिर्थी थी जिसका संकलन दूसा इसापूर्व से दूसा इश्वी के बीच किया गया कहते कि दूसा इसापूर्व यानि कि इसापूर्व के दिन जन्म दिन के पहले के इसको हम क्या कहते हैं बीसी कहते हैं देखे इसा पूर्व और इश्वी में मतलग अगर आप नहीं जानते हैं तो ध्यान से देखेंगे जब से इसा मसी का जन्म हुआ जब से इसा मसी का जन्म हुआ उससे पहले का समय को हम इश्वी पूर्व कहते हैं इश्व को हम क्या कहते हैं इस भी कहते हैं और इससे पहले को हम इस भी पूर्व कहते हैं तो वही कहते हैं कि इसका जो संकलन हुआ था वो दूसर इस भी पूर्व से दूसर इस भी के बीच किया गया था अब है दिल्चस्प बात यह है कि धर्म शुत्र वह धर्म शास्त्र विवाह के आठ परकारों को अपनी स्विक्रित देती है कहते कि उसमें विवाह के आठ परकार थे और उसको स्विक्रित परदान है अपनी इसमें पहले चार उत्तम माने जाते हैं और बांकियों को निंदित माना गया है संभवता कहते कि उनमें से चार को बहुत अच्छा माना गया है औ तिकी ने में से जो है न चार जिसको खराब कहा गया क्यांकि यह ब्रह्म्मन से तालमेल नहीं खाता था उसके नियमों के विरुद था अंतरविवाहप्धति गोत्र के अंदर कुल जाती में विवाह करना इसको हम अंतरविवाहपधति कहते हैं दुसरा था बहिर विवाह पधती, बहिर विवाह पधती का अर्थ होता है कि गौत्र के बाहर में जाती में विवाह करना, यानि कि अपने जात में नहीं दुसरे जात में जाकर के शादी करना, उसको हम बहिर विवाह कहते हैं, अब है पित्री वंसिय समाज में पुत्र का बह करता माना जाता था करत कन्यादान उस समय भी था और अभी भी है तो गौत्र अब गोत्र क्या होता है दिखें गौत्र एक ब्रह्मन पधती जो लगवग एक हजार इस्वी पूर्वित के बाद प्रचलन में आई इसके तहत लोगों को गोत्र में वर्जित किया जाता था परतिय गोत्र एक वैदिक रिशी के नाम पर होता था उस गोत्र के सदस रिशी के वनसज में माने जाते थे नए नगरों का उदभव हुआ समाजिक नियम बदलने लगे कराय विकराय के लिए लोग नगरों में आते थे विचारों का अदान परदान होने लगा इसलिए प्रारंबिक विश्वासों वर्वार पर प्रश्ण चिन लगे इन्ही को चुनोती देने के लिए ब्रह्मनों ने आचार सन्हुता तयार की इसका पालन सभी को करना था और इस समय ब्रह्मनों ने क्या किया अचार सनिता एक मतलब तयार किया और कहा कि सब को इसका इस नियम का पालन करना पड़ेगा उसके बाद जानते हैं इस तरी का गौत्र अब इस तरी का क्या गौत्र होता है तो गौत्र पधति यानि कि हजार इस्वी पूर्वे परचलन मे आई इसका मुक देश गौत्र जो होते हैं व करक्रम के नाम पर होता था उस गौत्र के सदस्यों की रिश्य का वनसज माना जाता था अब गोत्र के क्या-क्या नियम थे गौत्र में शादी के बाद इस्तुरीयों को पिता की जगर पती का गोत्र अपना पड़ता था कहते हैं जब साधी होगा फिता जिस स्कूछ में थे उससे कोई ले नदर नहीं उसके पती जिस स्कूछ में होगा उसको उसे मानना पड़ेगा दुसरा था गोत्र का दुसरा नेम आपस में यानि कि अपने आपस में साधी नहीं कर सकते थी यानि कि उसको दुसरे जिगा करना पड़ता था आपस में साधी नहीं कर सकते हैं अब है साथ वाहन राजाओं में यह पर्था विपरित थी कहते हैं कि साथ वाहन राजाओं में यह पर्था विपरित थी साथ वाहन राजाओं के नाम से पता लगा कि वहां इस्तरी को विवाह के बाद भी अपने पिता का गोत्र रखते थे वहाँ पर क्या होते थे जब सादी विवा हो भी जाते थे फिर भी उसके पिता का ही गौत, उसको रखना पड़ता था साथ वाहन बहुपत्नी परथा को मानते थे साथ वाहन वंस के जो लोग थे वो बहुपत्नी यानि कि एक पत्नी नहीं है जितना मरजी मतलए एक दो तीन चार पांच जितना करने का है पत्नी वो कर सकती वो परथा वो मानते थे अब है बहुपत्नी और बहुपती पर्था क्या है चलिए उसके विसे में थोड़ा जानते हैं तो बहुपत्नी पर्था में एक से ज़्यादा इस्तरियों से साधिकी जाती है ऐसा साथ वहां राजाओं में होता था ऐसा जो है सभी में नहीं होता था शातवाहन राजाओं में होता था और बहुपती पर्था में एक से अधिक पुरुसों से साधिक की जाती है देखिए यहां क्या बहुत पत्नी है यानि कि एक नहीं अनेक पत्नी हो साधिक कर सकते हैं और यहां बहु पती है यानि कि इस पर्था में अधिक पुरुसों से साधिक की जाती है जैसे उधारन के लिए आपको दरुपती होगे दरुपती के कितने पती थे आप हमें कमेंड में बताएंगे यह तो सिंपल सा ही बात है और उसके उनके पती का क्या नाम था आप हमें कमेंडे में बताएंगे नेक्स्ट है कि क्या माताओं को महत्पुर्ण समझा जाता था क्या उसमें माताओं को महत्पुर्ण समझा जाता था इतिहात में बहुत से ऐसे किस्से है जिसमें पता चला कि 16 एसवी पूर्व से 16 एसवी के सुरुवात्स समाज में मातायों को भी महत्पुर समझा जाता था अपने नाम से पहले अपने माता का नाम लगाते थे कहते कि ऐसा एक उधारन है इसा एक किसा है साथमहन राजाओं का कि साथमहन राजा ने अपने नाम से पहले यानि कि जैसे किसी का नाम है उससे पहले वो अपने माताजी का नाम लगाते थे जिससे यह पता चलता है कि माताओं को भी महत्पुन माना जाता है और उसी से अनुमान लगाया जाता है कि पहले का व्यक्ति अपने माताओं को भी शम्मान करते थे अब है समाजिक विसमता आए उसमें समाजिक में समाज में क्या-क्या विसमता आए थे तो पर्थम था व्यवस्ता है वर्न व्यवस्ता पहले क्या था वर्न व्यवस्ता अब वर्न में पर्थम आगे आपको छत्रिय तो यह समय पढ़ने पर यूद करते थे कहते हैं कि उसमें छत्रिय जो थे यह समय पढ़ने पर युद्ध करते थे यह राजाओं को सुरक्षा परदान करते थे वेदों को पढ़ना और यग कराने का कार्ज छत्रियों को दिया जाता था यह जानता के बीच निया कराने का कार्ज करते थे ये आपका कार्ज हो गया छत्रिया का, छत्रिया इतना काम करते थे, उसके बाद हो गया दुसरा ब्रहमन, यह पुस्तकों का अधियन करते थे, गरंतों का अधियन करते थे, वेदों से सिक्षा प्राप्त करते थे, यग करवाना और यग करना इसका कार्ज था, यह दान लेते थे यह आपको ब्रह्मनों का कार्ज हो गया यानि कि उसमे सब कास्ट का इसक मुक कार्ज dissolve आप यह कि अब तिस्रा आपको हो गया ह। है कि यह करते थे पसोपालन करते थे ग्रिशि करना इसका मुख कार्ण था व्यष्यों का और दान दक्षिना देना इसके मुख कारणों में से एक है कहते कि व्यष्य लोग जो थे यह व्यापार कर सकते थे पसुपारन करते थे क्रिसी करना इसका मुख कारण था और दान दक्षिना देने इसके मुख कारणों में से एक था अब चौथा आपको हो गया शुद्र तो शुद्र यह तीनों वर्गों की सेवा करने का कारण करते थे यानि कि उपर जितने भी जो छत्रिय होगे ब्रह्मन होगे और वेश्य होगे शुद्र का काम था कि उन तीनों का सेवा करते थे इसका मुख कारण इन तीनों की सेवा करने का ही था जैसे इन नेमों का पारण करने वालों के लिए ब्रह्मन ने दो तिन नितियां अपनाई थी ब्रह्मन ने इसके लिए अलग से दो तिन नितियां अपनाई थी वर्न व्यवस्ता इस्वरिय देन है उन्होंने कहा कि ये वर्न ववस्था जो हमेने चार वर्नों में बाटे हैं छत्रिया, ब्रहमन और चुद्र और वैश ये इसे वर्न ववस्था इस्वरिया दिये ने बोलते हैं ये इस्वर के द्वारा बनाया गया है सासकों को प्रेरित करना की वरन ववस्था लागू करवाए जनता को यकीन दिलाना कि उनकी परतिष्ठा जन्म पर अधारित है और जनता को यकीन दिलाता था कि हाँ आपका जो जन्म हुआ था इसकूल में हुआ है आपको यही काम करना पड़ेगा क्या हमेशा छत्रिया राजा हो शकते हैं अब अपकी मन में को प्रस्न आता होगा कि क्या उस समय सिर्फ छत्रिया राजा हो सकता और अन दुसरा कोई नहीं हो सकता है तो नहीं यह असत्य है इतिहास में कई ऐसे राजा हैं जो छत्रिया नहीं थे कहते कि यह बात असत्य है कि शिर्फ छत्रिया ही राजा हो शकता है मोर्ज वन्स का संस्था पक सबसे पहले उधारान आपको दिया गया है मोर्ज के संस्था पकट चंद्रुप्त मोर्ज कहते हैं यह एक विशाल समराज पर राज किया, बोध गरंतों में यह बताया गया है कि यह छत्रिया है, लेकिन ब्रहमन सास्त्रों में कहा गया है कि यह निमन कुल के हैं, अब है सुंग के कन्व, मोरि के उत्राधिकारी थे, कहते हैं कि सुंग बन्स के जो है, कर्णव जो है, सुंग और कन्व मोडी के उत्राधिकारी थे जो यह माना जाता है कि वह ब्रहमन कुल से थे इन उधारनों से हमें यह जात होता है या निक्यात होता है कि राजा कोई भी बन सकता था इसके लिए यह जलूरी नहीं था कि वह छत्रिय कुल में पैदा हुआ तो ताकत और समर्थन जाद या बहुत सारे थी कहते वर्ण सिर्फ वर्ण को चार भागों में बटा गया है जो हमने इससे पहले पड़े हैं तो उसमें जातियां क्या थी तो बहुत सारी जातियां थे जिनने वर्ण में समाहित नहीं किया किया उन्हें जातियों में डाल दिया जैसे निसाद हो गया जातिया कर्म के अनुसार बनती गई कहते हैं जातिया जो है जो जिसा काम करते गया उसको उसी चैप से बनाते गया कुछ लोग दुसरे जिविका में अपने लेते थे कहते हैं कि कुछ लोग जो है न दुसरे जिविका को अपना लेते थे चार वर्गों में परे प्राधिन और संघर्ष कहते हैं कि चार वर्णों के परे प्राधिन अधिनता और संघर्ष की बाद भी जानेंगे कि चार वर्णों था ता किर कौन किसका मतलब बहुत ज़्यदा सेवा कर रहा था क्या प्रोबलम था तो ब्रहमनों के द्वारा बने गई वर्ण ववस्ता से कुछ लोगों को बाहर रखा गया इन्नोंने कुछ वर्गों को अस्प्रिश घोषित किया जैसे ब्रहमन अनुष्ठान को पवित्र काम मानते थे ब्रहमन अनुष्ठान यानि कि यग अनुष्ठान को पवित्र काम मान कुछ काम दुसित माने जाते थे जैसे सब का अंतिम संस्कार करना और मिरित जानवरों को छोना इन कामों को करने वाले को चंडाल कहा जाता था और ब्रह्मनों ने कहा उसको कुछ दूसित का मुगमाने जैसे कि कोई अगर मुर्दा को जलाते थे तो जैसे कि जानवरों का चाल वेगरा मतलब पहले करते थे ना उचालते थे तो ये सब को ब्रहमनों लोग क्या करते थे चंडाल कहा गया कि ये चंडाल है हां जिसको हम डोम भी कहते हैं चंडालों को छुना और देखना भी पाप समझते थे और बरहमनों ने कहा कि ये चंडाल जो है इसका मूर देखना भी बहुत बड़ा पाप है मनुष्मिर्टी के अनुसार समाज में चंडालों की अस्थिती अब जानेंगे कि मनुष्मिर्टी के अनुसार जो है न समाज में चंडालों की क्या क्या स्थिती थे तो समाज में चंडालों की सबसे निच समझा जाता था और इसका मुक काम सबों को और मिरित पसुओं को दफनाने का था गौ से बाहर रहना चंडालों को गौ से बाहर रखा जाता था फेके बरतन का परियोग करना मिरित लोगों को कपड़े पहनना मिरित लोगों के आभुसन पहनना हाँ रात में गौन नगरों में चलने की मना ही पहले रात में गौन नगरों में चलने को भी मना ही था कि चंडाल लोग रात में गौन अगर में भी नहीं जा सकता है अस्प्रिश्यों को शड़क पर चलते हुए करताल बजाना पड़ता था ताकि दुसरे उन्हें देखने से बचे यानि कि वो जब जाता था करताल बजाता था ताकि हम आ रहे हैं आप लोग अपने साइड हो जाईए अब ऐसंसाधन एक परतिष्ठा आर्थिक संबंदों के अध्यन से पता लगा कि दस भूमिहिन, खेतिहर, मजदूर, मचुवारो, पसुपालक, क्रिशक, मुखिया, सिकार, सिल्पकार, वनिक, राजा आदि सभी का समाजी का स्थान पर इस बात पर निर्भर करता था कि आर्थिक संसाधनों का उनका नियंत्रन कैसा है अब संपती पर इस्तिरी पुरूष के भिन अधिकार अब उसमें संपती पर किसका अधिकार था तो देखे मुन्यस मिर्थी के अनुशार पिता के मिर्तिव के बाद उसकी शंपती पुत्रों के बाटी जाती थी, जेश्ट पुत्र को विशेश हिस्सा दिया जाता था, विवाह के दोडान मिले उपहार पर इस्तरी का अधिकार था, यह शंपती उसकी संतान को विराशत में मिलती थी, पती का उस पर अधिकार नहीं था इस्तरी पती की आग्या के बिना गुप्त धन संचाय नहीं कर सकती थी और उच वर्ग की औरत संसाधनों पर अधिकार रखती थी और जो उच वर्ग के औरत थे वो संसाधनों पर अपना अधिकार रखती थी पुरुषों के लिए मुनुश्मिर्टी कहती है कि धन अरजि के साथ तरीके एक साथ नियम है विरासत से खरीद से विजित करके या निवेस करके खोज करके या कार्ज द्वारा या सजनों द्वारा भेंट को स्विकार करके आप जो हैं धन अर्जित कर सकते थे इस तरीयों के लिए संपती अर्जन के छो तरीके अव इस तरी भी जो संप स्नेह के प्रतिक के रूप में या माता द्वारा दिये गे उपहारों से इन सब भ्राता द्वारा दिये गे उपहार से इन सब मतलब यह जैसे की पिता वेगरा भाई वेगरा जो भी देंगे आप उसके तरिका से जो है ना आपधान अरजित कर सकते थे इस तरियों के लिए य इसके अतरिक्त प्रविर्ति काल में मिली भेड तथा वह सब कुछ जो अनुरागी पती से उसे प्राप्त हो कहते हैं इसके अतरिक्त प्रविर्ति काल में मिली भेड तथा वह सब कुछ जो अनुरागी पती उसे प्राप्त हो वर्न एवं संपती के अधिकार अब उसमें वर्न और संपती के अधिकार किसके किसके पास था तो सुद्र के लिए केवल एक जीविका थी सेवा करना और उच वर्ग वर्न उच वर्ग लेकिन उच वर्गों में पुरूसों के लिए अधिक संभावना थी ब्रह्मन और छत्रि श्विकार नहीं किया अब है शाहत स्रोतों का इस्तेमाल किसी भी गरंद का विशलेशन करते समय इतिहास कई पहलों पर ध्यान रखते हैं भासा सधारन भासा या विशेश भासा गरंद का प्रहार मंत्र या कथा से लेखा लेखा के वंविशाय में द्रिश्टिकोन स्रोताओं का निरिक्छान गरंद का रचनाकाल और गरंद की विशेवस्तु ये था साहित स्रोतों का इस्तेमाल यानि विशायवस्तु में आपको हो गया उबदे सात्मक उसके वाद समाजिक आच्रन विचार के मांदन्ड सद्रशिता की खोज में बीबी लाल के परियास कहते हैं कि सद्रशिता के खोज में बीबी लाल के क्या परियास थे तो 1951 से 52 में एक परसिद पुरा तात्विक और इतिहासकार जिनका नाम था वीबी लाल ने मेरट जी ले यानि कि उत्तर परदेश के हस्तिनापूर नामक नाम के गाउं में खुदाई का काम किया लेकिन जैसा हम किताबों में पढ़ते आये हैं कि यह हस्तिनापूर वैसा बिल्कुल नहीं था हलाकि सन्योग से इस जगा का नाम भी हस्तिनापूर ही था बीबी लाल जी को यहां की आबादी के कुछ सबुत मिले बीबी लाल ने बताया कि जिस जगा खुदाई की गई वहां से मिटी की बने दिवारों और कच्ची हिटों के अलावा कुछ भी नहीं मिला और इससे यह पता चली कि सायद जैसा महाभारत में हस्तिनापूर दिखाया जाता रहा है जिसमें बड़े बड़े महल थे लेकिन यहां से ऐसा कुछ नहीं मिला अब जानेंगे महाभारत एक गतिसिल गरंत है कैसे तो देखिए महाभारत एक गतिसिल गरंत है क्योंकि यह हजारों सालों तक लिखा गया है इसमें कई साले कई सारे परिवर्तन पिछले कई सालों में आये हैं इसका अनुवाद भी कई सारी भासाओं में अलग-अलग हुआ है इसमें कई सारे स्लोक है और यह दुनिया का सब से बड़ा महाकाव है तो मेरे साथ यह इसमें जितने भी में में important point थी हमने बताए हैं बाकि जो भी point बचा हुआ है हम इसके जो part two video बनाएंगे उसमें मैं आपको एक करके और सारे इसके जो जितने भी point है उसके विसे में हम explain करेंगे बाकि यह video आपको कैसा लगा आप हमें कमेंडे में बताएंगे अगर आपको अच्छा लगा होगा तो पिलीज आप हमारे यूटूब चेनल को भी सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे वाकिशो ठैंक्स वेरी मच अल्दा बैस्ट फिर मिलते हैं आ